हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं KYC passed हो चुकी है और वैलिडेटर के लिए भी अप्लाई कर दिया गया है। और यहाँ पर ये जो आप स्क्रीनशॉट देख रहे हैं ये मेरा नहीं है, मेरा मैंने जो KYC अभी कंप्लीट की थी वो अभी प्रोग्रेस में ही है। ये स्क्रीनशॉट मेरे बड़े भाई के एक फ्रेंड का है, उनकी KYC यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है और उनके पास कल 10 ही बजे KYC का नोटिफिकेशन आया था और रात 10 बजे उनका KYC passed हो गया है। सोचिए मतलब कि 12 घंटे में उन्होंने KYC कंप्लीट कर लिया। अब KYC उनका पास हो गया 12 घंटे के अंदर। मैंने भी KYC कंप्लीट की लेकिन एक हफ्ते से ऊपर हो गया, अभी तक पास नहीं हुआ है। लेकिन यहाँ से एक चीज़ तो पता चल गया कि KYC की प्रोसेस जो है वो बहुत ज़्यादा स्पीड कर दी गई है, बहुत स्पीड से अब KYC यहाँ पर कंप्लीट हो रही है। और बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि मेरे पास अभी तक KYC का नोटिफिकेशन नहीं आया है, कब आएगा, कब हम लोग KYC कंप्लीट करेंगे। तो अब ज़्यादा आपको इंतजार नहीं करना पड़ेगा। आप लोग देख सकते हैं बारह घंटे के अंदर इन्होंने अपनी KYC कंप्लीट कर ली। और इनको मैंने बहुत सारी चीज़ें बताई, जैसे कि व्हाट्सएप पर इन्होंने बहुत सारी चीज़ें पूछी कैसे KYC कंप्लीट करनी है और वैलिडेटर के लिए कैसे अप्लाई करना है, वो सारी प्रोसेस मैंने इनको बताई कैसे आप सारा प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। देखिए, और यहाँ पर मैंने इनको कहा था कि आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करके सारा प्रोसेस कंप्लीट कीजिए ताकि आप लोगों को भी अच्छे से पता चल सके कैसे आप अपने सारे प्रोसेस को कंप्लीट कर सकेंगे। जैसे कि खास करके वैलिडेटर, वैलिडेटर के लिए कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि KYC के लिए तो मैंने आपको बता दिया कैसे आप KYC कंप्लीट कर सकते हैं, लेकिन वैलिडेटर के लिए कैसे अप्लाई करेंगे ये हम आने वाले वीडियोज में आपको बताएंगे। क्योंकि इन्होंने वीडियो बना ली थी, मैंने आप इनको कह दिया था कि आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करके ही सारा प्रोसेस कंप्लीट कीजिएगा। तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें उन्होंने पूछी थी तो मैंने सारी चीज़ें इनको बताई और इन्होंने अपनी KYC कंप्लीट कर ली थी। मेन बात ये आती है, सोचने वाली बात ये है कि 12 घंटे के अंदर इनकी KYC passed हो गई है, मतलब कि 12 घंटे के अंदर। और इनके पास इससे पहले दो बार KYC का नोटिफिकेशन आया था लेकिन ये नहीं कंप्लीट कर पाए थे, और ये तीसरी बार आया और तीसरी बार जब इन्होंने कंप्लीट की तो 12 घंटे के अंदर KYC इनका पास हो गया है। तो किसी किसी के पास तो मतलब एक से ज्यादा बार भी KYC का नोटिफिकेशन बहुत जल्दी जल्दी आ जा रहा है, लेकिन बहुत लोगों के सामने KYC का नोटिफिकेशन आने में बहुत ज्यादा टाइम लग रहा है। जैसे कि मेरे पास तो आया लेकिन अभी तक प्रोग्रेस में, और बहुत लोगों के पास यानी 90% लोगों के पास अभी KYC का नोटिफिकेशन नहीं आया है, लेकिन अब स्टार्ट हो गया है। अब मुझे जहां तक लगता है इस महीने के लास्ट लास्ट तक मैक्सिमम अपने सब्सक्राइबर भी और मैक्सिमम पायनियर्स भी, जितने भी पाई माइन करने वाले हैं, उनकी KYC कंप्लीट हो जाएगी। और कैसे KYC करनी है इसके बारे में तो मैंने आप लोगों को बता दिया, जितने लोगों ने वीडियो नहीं देखा है आप लोग जाकर जरूर देखिएगा। और मेरी KYC अभी प्रोग्रेस में है वो भी आपको दिखा देते हैं, फिर से हम चेक ही कर लेते हैं, शायद पास हो जाए, देखते हैं फिर से चेक करके। यहाँ पर मेरा अभी देखे तो अभी प्रोग्रेस में है। जैसे ही पास होता है हमें वैलिडेटर के लिए अप्लाई कर देंगे, और वैलिडेटर के लिए जब हम अप्लाई कर देंगे और वो भी जब पास हो जाएगा तो उसके बाद हम आप लोगों की और ज्यादा हेल्प कर पाएंगे KYC को कंप्लीट करने में। तो इसी का इंतजार हम भी कर रहे हैं कि कब यहाँ पर KYC पास हो और कब हम वैलिडेटर के लिए अप्लाई करें।
तो देखते हैं KYC यहाँ पर कब पास होता है। तो एक चीज तो पक्की हो गई कि KYC पूरी तरीके से स्टार्ट हो गई है। अब थोड़े ही समय आपको इंतजार करना पड़ेगा, और इंतजार क्या मतलब कि कभी भी आपके सामने KYC का नोटिफिकेशन आ सकता है। आप डॉक्यूमेंट लेकर तैयार रहें और आप अपने प्रोसेस को अच्छे से कंप्लीट करें। सबसे पहले आप लोगों को वीडियो देख लेना है कैसे आपको KYC कंप्लीट करनी है, और कोई भी प्रॉब्लम आती है आप कमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक चीज और डिस्कस कर लेते हैं कि जब आप KYC कंप्लीट कर लेंगे तो KYC करने के बाद क्या होगा। तो KYC करने के बाद जब आप पाई नेटवर्क को ओपन करेंगे तो जब आप पाई नेटवर्क को ओपन करेंगे, यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, मेन नेट के ऑप्शन पे जब आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर मेन नेट चेकलिस्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कंफर्म टू लॉकअप कॉन्फ़िगरेशन, तो यहाँ पर ग्रीन टिक लगा हुआ है यहाँ तक। उसके बाद सबमिट KYC एप्लीकेशन, तो मैंने तो सबमिट कर दिया, लेकिन ये अभी कमिंग सून में दिखा रहा है। जब KYC रिजल्ट आ जाएगा तो यहाँ पर भी आपका टिक यानी ग्रीन टिक लग जाएगा। उसके बाद यहाँ पर invite your teams to complete KYC to transfer more Pi, तो यहाँ पर जब आप KYC कंप्लीट कर लेंगे तो उसके बाद आप अपनी टीम को भी इनवाइट कर सकते हैं KYC को कंप्लीट करने के लिए। और ये जो फीचर है ये बहुत अच्छा है और इसी के लिए पाई नेटवर्क वैलिडेटर का ऑप्शन दे रहा है, वैलिडेटर अप्लाई करने के लिए। और वैलिडेटर जब आप बन जाएंगे तो वहां पर भी बहुत सारी टर्म एंड कंडीशन है। अगर आप कोई भी डाटा लीक करते हैं तो आपका जो अकाउंट है पाई अकाउंट, आपका सारा पाई कॉइन पूरा फ्रीज कर दिया जाएगा। तो ये भी चीज आपको ध्यान रखनी है। वैसे वो काम तो किसी को नहीं करना, हम आपको पहले ही बता देते हैं, कोई भी डाटा आपको लीक नहीं करना है। देखिए ये सारी चीजें यहाँ पर होंगी, मतलब कि वैसे जब आप कंप्लीट कर लेंगे यहाँ पर भी ग्रीन टिक लग जाएगा और किसी आप दूसरे पर्सन को यहाँ से जैसे क्लिक करके यहाँ से आप किसी और को KYC के लिए अप्लाई कर सकते, इनवाइट कर सकते हैं। तो अब फाइनली यहाँ पर KYC दोस्तों स्टार्ट हो चुकी है और बहुत ज़्यादा खुशी भी हो रही है कि पाई नेटवर्क ने KYC स्टार्ट कर दिया है। और हम आपको पर्सनली बता रहे हैं और बहुत बार मैंने आप लोगों से कहा है कि पाई नेटवर्क एक बेस्ट प्रोजेक्ट है और अब KYC के बाद हम लोगों का सारा कॉइन मेननेट में ट्रांसफर होने लगेगा और जैसे ही मेननेट में ट्रांसफर होगा उसके बाद तो मतलब कि सारी चीजें स्टार्ट हो जाएंगी, उसके बाद बताने की जरूरत नहीं है। वैसे सारा प्रोसेस हम बताएंगे, हम अपनी तरफ से आपको बता रहे हैं कि उसके बाद जो होगा मतलब कि इंतजार तो करना ही नहीं पड़ेगा, ये ब-, इतनी चीज आप समझ लें। बस अब लास्ट स्टेज है, प्रॉफिट लेने का बहुत अच्छा मौका है, यानी लॉन्चिंग का वक्त अब आने वाला है। तो जितने लोगों ने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है डाउनलोड करें। और सबसे मुझे जो गलत बात लगती है वो ये कि देखिए यहाँ पर माइनर्स कितने एक्टिव है, बहुत कम। तो ये आपको गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है और इसी गलती की वजह से बहुत ज्यादा आप पछताएंगे। तो ये गलती आप ना करें, माइनिंग आप लोग स्टार्ट करें। और कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप कमेंट जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करो और Telegram से नहीं ज्वाइन हुए हैं तो Telegram पर भी जरूर ज्वाइन हो जाए। तो चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।